नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रेवाड़ी दौरे से हरियाणा की राजनीति को दो नए संकेत मिले हैं। दक्षिणी हरियाणा के कद्दावर नेता राव इंद्रजीत सिंह की तारीफ कर पीएम मोदी ने उनकी गुरुग्राम सीट पर दावेदारी को पक्का कर दिया है। वहीं उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला को स्टेज पर जगह देकर गठबंधन की तरफ भी इशारा किया। पीएम ने अपनी स्पीच में कई बार राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का जिक्र करते हुए अब की बार एनडीए 400 पार का नारा भी लगाया। दरअसल गुरुग्राम सीट राजनीति के हिसाब से काफी अहम है। दिल्ली से सटी सीट पर पिछले तीन लोकसभा चुनाव में राव इंद्रजीत सिंह ने जीत दर्ज की है और तीनों ही बार केंद्र सरकार में वे राज्य मंत्री बने। इनमें दो बार 2014 और 2019 में बीजेपी और 2009 में कांग्रेस की टिकट पर राव इंद्रजीत सिंह ने चुनाव जीता। राव इंद्रजीत के परिवार रामपुरा हाउस का इस इलाके में खासा असर है। राव इंद्रजीत सिंह को पिछले कुछ समय से बीजेपी में ही चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा था। उनके विरोधी नेताओं को एक-एक कर न केवल एडजस्ट किया गया बल्कि उन्हें संगठन में बड़े पदों पर जिम्मेदारी भी मिली। ऐसे में इस बार उनकी गुरुग्राम सीट को लेकर भी चर्चा सबसे ज्यादा थी। शुक्रवार को रेवाड़ी के गांव माजरा में आयोजित विकसित भारत विकसित हरियाणा रैली के मंच से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राव इंद्रजीत की तारीफ की, उन्हें अपना प्रिय मित्र बताया। साथ ही उनके काम करने के अंदाज का भी जिक्र करते हुए कहा कि हमारे राव इंद्रजीत सिंह बोलते बहुत कम हैं, लेकिन जो तय कर ले वो करते जरूर हैं। दरअसल ये रैली राव इंद्रजीत सिंह की अध्यक्षता में ही हुई और रैली में भीड़ जुटाने का दारोमदार भी राव इंद्रजीत सिंह के ही कंधों पर था। उम्मीद के अनुरूप भीड़ भी जुटी और राव इंद्रजीत सिंह रैली के जरिए जो संदेश देना चाहते थे वो प्रधानमंत्री की स्पीच से भी मिल गया। ऐसे में पीएम ने राव इंद्रजीत सिंह नई ताकत देने का काम किया। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।